होने वाला है और वो है MSCI. साल में दो बार इनका रिव्यू होता है। रिव्यू तो इस महीने के अंत में होगा, बट कौन से stocks हैं जो रिव्यू में हिस्सा लेंगे, इंक्लूजन, एक्सक्लूजन, वेटेज बदलाव, इनफ्लो, आउटफ्लो, क्या है संभावना, ये लिस्ट आपको कल पता चल जाएगी। कल सुबह, इनफैक्ट आज शाम को वो लिस्ट आ जाएगी। तो आइए, कुशल है हमारे साथ, बाजार क्या मान रहा है कि इस बार MSCI के सेमी एनुअल रिव्यू में क्या-क्या बदलाव हो सकते हैं? कुशल बताइए कौन से stocks रहेंगे फोकस में?
बिल्कुल, तो सबसे पहले जिनकी हाई प्रोबेबिलिटी है टॉप थ्री stocks उसके बारे में बता देता हूं दीपांशु। और इसमें सबसे पहला है जो शामिल होने वाले हैं और जिनकी वेटेज MSCI में लगभग 0.39 परसेंट हो जाएगी, वो सबसे पहला है ट्यूब इन्वेस्टमेंट्स। यहाँ पर लगभग 1820 करोड़ रुपए का इनफ्लो आ सकता है। साथ ही वरुण बेवरेजेस, इनफैक्ट आप देख ही रहे हैं कि पिछले कुछ दिनों से अच्छी तेजी इस काउंटर में ऑलरेडी बनी हुई है, शायद इसी एक्सपेक्टेशन से कि MSCI, MSCI जो सेमी एनुअल रिव्यू होगा उसमें ये शामिल होता हुआ दिखेगा। तो 0.32 परसेंट वेटेज इसकी भी इंडेक्स लेवल पर हो जाएगी और लगभग 1500 करोड़ रुपए के इनफ्लो यहां पर भी हाई प्रोबेबिलिटी है इसके शामिल होने की। टीवीएस मोटर्स 0.29 परसेंट वेटेज यहां पर भी गेन्स करेंगे। इनफैक्ट तेरह सौ इकसठ करोड़ रुपए यहां पर भी आ सकते हैं। इनफैक्ट जो मीडियम प्रोबेबिलिटी है जिसकी, उसमें बजाज होल्डिंग्स है, करीबन 1115 करोड़ रुपए का इनफ्लो यहां पर भी एक्सपेक्टेड है। साथ ही हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स, एबीबी इंडिया, ये दो stocks हैं, लगभग हजार करोड़ रुपए के इनफ्लो यहां पर भी एक्सपेक्टेड है। बैंक ऑफ बड़ौदा और कैनरा बैंक, दो सरकारी बैंक ये भी MSCI इंडेक्स रिव्यू में शामिल हो सकते हैं और लगभग साढ़े छह सौ करोड़ से साढ़े नौ सौ करोड़ रुपए के इनफ्लोज यहां पर भी आ सकते हैं। एक Stock जोमैटो, इसकी वेटेज भी बढ़ सकती है पॉइंट टू परसेंट से बढ़कर पॉइंट फाइव परसेंट, तो लगभग पॉइंट थ्री परसेंट वेटेज में बढ़त हो सकती है और वेटेज में बढ़त होगी तो डेफिनेटली इनफ्लोज भी आते हुए दिखेंगे। लगभग 1370 करोड़ रुपए यहां पर जोमैटो पर भी वेटेज इंक्रीज हो सकती है। तो लार्जली कुछ stocks जो इंक्लूजन में आने वाले थे वो मैंने आपको बताया और साथ ही जिसकी वेटेज बढ़ सकती है MSCI semi annual index review में।
ओके, और इस बीच।